जय हिंद दोस्तों, बिहार पुलिस सिपाही की परीक्षा के लिए आज के इस वीडियो में GK gs से हम लोग 50 महत्वपूर्ण प्रश्नों का रिवीजन करेंगे। तो आप सभी पूरा टेस्ट को ध्यान से लगाइए और आज के इस 50 क्वेश्चन में से आपका क्या स्कोर रहता है सेशन के लास्ट में आपको कमेंट करके बताना है। तो चलिए फटाफट से आप सभी लाइव में जुड़ जाइए। सभी को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो चलिए आज के सेशन का पहला क्वेश्चन है, प्रकाश की चाल का मापन सबसे पहले किसने किया था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए और देखिए प्रत्येक स्टूडेंट को नीचे लाइव चैट में अपना अपना आंसर देना है, जिससे आपका प्रॉपर तरीके से रिवीजन भी हो सके। तो साथियों प्रकाश की चाल का मापन जो है सबसे पहले किसने किया था? तो याद रखिएगा रोमर ने किया था। तो यहाँ पर सी ऑप्शन जो ही बच्चे बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है रोमर ने। और प्रकाश की चाल की बात करें तो वायु या निर्वात में कितना होता है? तो तीन गुना दस पर पावर आठ मीटर प्रति सेकंड। ये प्रकाश की चाल है वायु या निर्वात में। और प्रकाश जो है किस प्रकार का उदाहरण है? तो याद रखिएगा अनुप्रस्थ तरंग का उदाहरण है। आगे देखिए, कोरिनोग्राफ का प्रयोग किया जाता है। चलिए बहुत ही शानदार लेवल का क्वेश्चन है। और साथियों आप लोग डेली क्लास को अटेंड कीजिए, क्लास का टाइमिंग है डेली रात आठ बजे से। तो साथियों कोरिनोग्राफ का प्रयोग किया जाता है किसमें? तो यहाँ पर दूसरे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? तो याद रखिएगा सूर्य के कोरोना को देखने तथा उसका फोटोग्राफ लेने में किया जाता है। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन, सूर्य के कोरोना को देखने तथा उसका फोटोग्राफ लेने में। राष्ट्रीय ध्वज का सफ़ेद रंग किसका प्रतीक है? चलिए क्वेश्चन नंबर तीन के लिए आप सभी आंसर कीजिए। और साथियों आज के सेट में आपके जितने भी क्वेश्चन सही होंगे आपको साइड में कॉपी में लिखते चलना है, फिर सेशन के लास्ट में आपको कमेंट करके बताना है कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए। तो राष्ट्रीय ध्वज का सफ़ेद रंग ये किसका प्रतीक है? तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना है, सत्य तथा पवित्रता का प्रतीक है। कंप्यूटर में प्रोग्रामन हेतु विकसित की गई सर्वप्रथम भाषा कौन सी है? तो यहाँ पर इसका सही जवाब हो जाएगा फोर्ट्रॉन। याद रखिएगा कौन सी भाषा है? फोर्ट्रॉन। किसकी उपस्थिति के कारण शरीर के अंदर रक्त का थक्का नहीं जमता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए आप सभी पांच के लिए आंसर बताएंगे।
तो देखिए प्रश्न को ध्यान से पढ़िए, यहाँ पर पूछा गया है रक्त का थक्का नहीं जमता है, तो यहाँ पर ए ऑप्शन आपका गलत आंसर है। आंसर क्या होगा? हिपेरिन। याद रखिएगा हिपेरिन की उपस्थिति के कारण ही रक्त का थक्का नहीं जमता है, याद रखेंगे। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि किस विटामिन की कमी के कारण रक्त का थक्का नहीं बन पाता है, तो याद रखिएगा विटामिन के। देखिए होता क्या है, अगर आपके शरीर में विटामिन के की कमी होता है तो देखेंगे अगर आपको कहीं पर चोट लगता है तो वहाँ से खून बहता है, और अगर विटामिन के की कमी होगा आपके शरीर में तो खून जो बहता है वो जल्दी बंद नहीं होगा। तो विटामिन के क्या करता है, तो जहाँ पर चोट लगता है खून जमने में ये सहायक करता है विटामिन के। लेकिन यहाँ पे उल्टा पूछा गया है, शरीर के अंदर रक्त का थक्का नहीं जमता है हिपेरिन की उपस्थिति के कारण। चंद्रमा पर पहुँचने वाला प्रथम मनुष्य सहित यान कौन सा था? यह तो सिंपल सा क्वेश्चन है, अपोलो 11 था। अंटार्कटिका महाद्वीप के किस भाग में भारत का अस्थायी केंद्र स्थित है? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सात के लिए आपका आंसर हो जाएगा option B, Queen Mary land पर। निकट दृष्टि दोष में दूर वाली वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ पर बनता है? चलिए इसी दोनों में से कोई आपका एक आंसर होगा। देखिए निकट दृष्टि दोष की बात करें, इसमें क्या होता है, इसमें उल्टा होता है। निकट दृष्टि दोष में निकट की वस्तु साफ-साफ दिखाई पड़ती है, लेकिन दूर की वस्तु साफ-साफ दिखाई नहीं पड़ती है। और दूर दृष्टि दोष में क्या होता है, दूर की वस्तु साफ-साफ दिखाई पड़ती है, लेकिन नज़दीक की वस्तु साफ-साफ दिखाई नहीं पड़ती है। और निकट दृष्टि दोष में अवतल लेंस का इस्तेमाल होता है, जबकि दूर दृष्टि दोष में उत्तल लेंस का इस्तेमाल होता है। तो निकट दृष्टि दोष में दूर वाली वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ पर बनता है, तो रेटिना के आगे बनता है। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। किसी वस्तु का भार अधिकतम होता है, तो सिंपल सा क्वेश्चन है, किसी वस्तु का भार अधिकतम कहाँ पर होगा, तो भार पूछा गया है, तो ये होगा निर्वात में। यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है। किसी वस्तु का भार यानी वेट जो है मैक्सिमम कहाँ पर होगा, निर्वात में, याद रखिएगा। पृथ्वी के भौगोलिक अक्ष और चुंबकीय अक्ष के बीच लगभग खाली स्थान का कोण बनता है, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा 18 डिग्री का। कितने डिग्री का कोण बनता है, तो 18 डिग्री का कोण बनता है। निम्नलिखित में से किस नदी का बेसिन सबसे बड़ा है?
तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा ग्यारह का? तो आंसर हो जाएगा गोदावरी। गोदावरी नदी का जो बेसिन है वो सबसे बड़ा है। गोदावरी नदी की कुल लंबाई चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है और ये दक्षिण भारत की सबसे लंबी नदी है। याद रखिएगा, इसे वृद्ध गंगा भी कहा जाता है। द्रविड़ शैली का उत्कृष्ट उदाहरण निम्नलिखित में से किसे कहा जा सकता है? यानी कि इन चारों मंदिरों में से कौन सा ऐसा मंदिर है जो द्रविड़ शैली में स्थित है? तो बारह के लिए आंसर हो जाएगा यहाँ पे तंजावुर का बृहदेश्वर मंदिर, याद रखिएगा। और कोणार्क का जो सूर्य मंदिर है ये उड़ीसा के पुरी में है और इसे ब्लैक पैगोडा के नाम से जाना जाता है। गुप्त शासकों द्वारा जारी चांदी के सिक्के क्या कहलाते थे? चलिए बिल्कुल सोच समझकर आंसर करना है। और साथियों, जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है तो आप सभी सेशन को साथ में लाइक भी करते चलिए। तो गुप्त शासकों द्वारा जारी चांदी का जो सिक्का था क्या कहा जाता था उसको? तो रूपक कहा जाता था, याद रखिएगा रूपक। दिल्ली के किस सुल्तान ने अपनी सेना का प्रबंध मंगोलों का अनुसरण करते हुए दशमलव प्रणाली से करने का प्रयास किया? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, ये किया था अलाउद्दीन खिलजी ने। शून्य आधारित बजट का क्या अर्थ होता है? चलिए बहुत ही शानदार लेवल का क्वेश्चन है, आंसर कीजिए पंद्रह के लिए। शून्य आधारित बजट का क्या अर्थ होता है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा बिल्कुल नए सिरे से बजट का तैयार करना शून्य आधारित बजट कहलाता है, ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मुद्रास्फीति यानी कि इन्फ्लेशन, इसका सर्वाधिक बुरा प्रभाव किस पर पड़ता है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, इन्फ्लेशन का सर्वाधिक जो बुरा इफेक्ट पड़ता है, याद रखिएगा ये किस पर पड़ता है? तो निश्चित आय के व्यक्ति पर। यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है। किस अर्थशास्त्री ने विकासशील देशों में रोलिंग प्लान की हिमायत की है? चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह के लिए आंसर बताइए फटाफट से। तो किस अर्थशास्त्री ने विकासशील देशों में रोलिंग प्लान की हिमायत की? तो यहाँ पर सत्रह का आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, गुन्नार मिर्डल ने। शिवाजी के आठ मंत्रियों की परिषद को अष्टप्रधान कहा जाता था, इसे ध्यान रखेंगे, जिसका प्रधान कौन होता था?
सही आंसर है पेशवा। कौन होता था? पेशवा। आप लोग कमेंट करके बताएंगे प्रथम पेशवा कौन था। हमने आपको क्लास में बताया था शाम साढ़े सात बजे की क्लास में। कैपिटल मार्केट का अर्थ क्या है? चलिए क्वेश्चन नंबर 19 के लिए आंसर कीजिए। कैपिटल मार्केट का अर्थ क्या होता है? तो साथियों कैपिटल मार्केट का अर्थ होता है प्रतिभूति बाजार, म्यूचुअल फंड, मुद्रा बाजार, ये सभी होता है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है, उपर्युक्त सभी। आगे देखिए, कार्बोहाइड्रेट्स निम्नलिखित किसमें नहीं पाया जाता है? चलिए क्वेश्चन नंबर 20 के लिए आंसर कीजिए फटाफट से। तो यहाँ पर जो भी बच्चे बी बता रहे बिल्कुल सही जवाब है, पालक में कार्बोहाइड्रेट नहीं पाया जाता है, जबकि पनीर, मछली, मक्खन इन सभी में पाया जाता है। याद रखिएगा पालक जो है ये सबसे अच्छा आयरन का स्रोत माना जाता है पालक। संयुक्त राष्ट्र संघ में पांच महाशक्तियां निषेधाधिकार यानी कि वीटो का उपयोग किसमें करती है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ में जो पांच पांच महाशक्तियां हैं उसके पास क्या है? वीटो, वीटो पावर है और उसका उपयोग किसमें करती है? तो याद रखिएगा सुरक्षा परिषद में। यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है सुरक्षा परिषद में। याद रखिएगा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ क्या है? चलिए 22 के लिए आंसर कीजिए, डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ क्या है? चलिए बिल्कुल सही आंसर दिए हैं। वाणिज्यिक उपयोग के लिए जानकारी तैयार करना ये क्या है? डेटा प्रोसेसिंग का अर्थ है। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है, 22 का सी याद रखिएगा। आगे देखिए, स्वर्ण मंदिर बनाने के लिए भूमि किसने उपलब्ध कराया था? स्वर्ण मंदिर गोल्डन टेम्पल ये कहाँ पर है आप लोग कमेंट करके बताइए। तो इसके लिए भूमि किसने उपलब्ध कराया था? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा अकबर ने। किसने कराया था? अकबर ने। बी ऑप्शन आपका सही जवाब है, अकबर ने, याद रखिएगा। केंद्रीय मंत्रिमंडल किसके प्रति उत्तरदायी है? तो हमने आपको पॉलिटी क्लास में समझाया था। तो केंद्रीय मंत्रिमंडल जो है याद रखिएगा किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो 24 का आंसर हो जाएगा केवल लोकसभा के प्रति। यहाँ पर पहला ऑप्शन सही है, केवल लोकसभा। खेल खो खो में कितने क्रॉस लेंस होती है? तो 25 का यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? तो 25 का आंसर हो जाएगा 8, याद रखिएगा 8। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान का satellite and tracking and ranging station कहाँ पर स्थित है?
तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा थुम्बा में स्थित है। कहाँ पर? थुम्बा में। उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो उन्नीस सौ उनतीस का जो लाहौर अधिवेशन में लाहौर अधिवेशन हुआ था, इसी में पूर्ण स्वराज का लक्ष्य रखा गया था और इसकी अध्यक्षता किया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। ध्यान रखेंगे किसने? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। आगे देखिए, भारत का दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट कहाँ पर स्थित है? तो साथियों, भारत का जो दक्षिणतम बिंदु है इंदिरा पॉइंट, ये कहाँ पर स्थित है? तो इसे याद कर लीजिए, ये बड़ा निकोबार द्वीप में स्थित है। कहाँ पर है? तो बड़ा निकोबार द्वीप में स्थित है। और मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु पूछे तो आंसर इंदिरा पॉइंट नहीं होगा, तब हो जाएगा कन्याकुमारी। ग्लोब पर दो स्थानों के बीच न्यूनतम दूरी होती है। सही आंसर है प्रधान देशांतर पर। ग्लोब पर दो स्थानों के बीच न्यूनतम दूरी होती है प्रधान देशांतर पर। सर्वोच्च न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट की संवैधानिक पीठ में न्यूनतम कितने न्यायाधीश होते हैं? सही जवाब है पाँच न्यायाधीश होते हैं न्यूनतम मिनिमम। व्यक्तियों को कर राहत की दृष्टि से निम्न में से कौन अन्य तीन से भिन्न है? सही आंसर है सार्वजनिक भविष्य निधि। पार्सेक किसकी इकाई है? तो साथियों पार्सेक जो है याद रखिएगा दूरी की इकाई है। किसकी? दूरी की इकाई है। लार की प्रकृति क्या है? तो याद रखिएगा लार की प्रकृति अम्लीय होती है। बी ऑप्शन यहाँ पर सही जवाब है अम्लीय। चलिए आगे देखिए, ऋग्वैदिक काल में ब्राह्मणों के प्रमुख देवता कौन थे? सही आंसर है इंद्र। ऋग्वैदिक काल में ब्राह्मणों के प्रमुख देवता कौन थे? तो याद रखिएगा कौन थे? इंद्र थे। 1924 में हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना किसने किया था? सही जवाब है सचिंद्र सान्याल ने किया था। किसने किया था? सचिंद्र सान्याल ने। 35 के लिए आंसर आपका यहाँ पर ए हो जाएगा। भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के सदस्यों की कुल संख्या क्या थी?
तो प्रारूप समिति जिसको ड्राफ्टिंग कमेटी भी कहा जाता है, इसके अध्यक्ष कौन थे? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और इस प्रारूप समिति में टोटल सात मेंबर थे। कितने थे? सात मेंबर थे। यहाँ पर छत्तीस के लिए आंसर हो जाएगा आपका ए ऑप्शन। ग्राम पंचायत चुनाव कराने का निर्णय लिया जाता है। तो साथियों ग्राम पंचायत चुनाव करने का निर्णय जो है ये लिया जाता है राज्य सरकार के द्वारा। ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलना है, राज्य सरकार के द्वारा। फोबस किस ग्रह का उपग्रह है? तो साथियों फोबस किस ग्रह का उपग्रह है? तो याद रखिएगा मंगल का। मंगल ग्रह को लाल ग्रह कहा जाता है, ध्यान रखेंगे लाल ग्रह। और शनि ग्रह की बात करें तो शनि का एक उपग्रह है टाइटन। क्या है? टाइटन, इसे जरूर ध्यान रखेंगे। उरी जलविद्युत परियोजना किस राज्य में है? सही आंसर है जम्मू कश्मीर में है। जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में है उरी जल विद्युत परियोजना। भारत की देशी रियासतों के विलय में जिन दो व्यक्तियों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई वे कौन थे? एक तो हंड्रेड परसेंट तय है सरदार वल्लभ भाई पटेल होगा, और दूसरा कौन था? तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा दूसरा था वीपी मेनन। तो आंसर हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल एवं वीपी मेनन। राज्यों को भाषा के आधार पर गठित करने हेतु 1948 में गठित प्रथम आयोग का अध्यक्ष कौन था? सही आंसर है C option justice S K Dhar था। कौन था? Justice S K Dhar. Doctor B R Ambedkar ने किस मौलिक अधिकार को संविधान का हृदय तथा आत्मा की संज्ञा दी? सही जवाब है संवैधानिक संरक्षण का अधिकार आर्टिकल बत्तीस को कहा जाता है। राष्ट्रपति द्वारा अवकाश प्राप्त करने की आयु क्या है? सही जवाब है अवकाश प्राप्त करने की आयु की कोई सीमा नहीं है। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। निम्नलिखित में से कौन से विधेयकों पर राष्ट्रपति को अनिवार्य रूप से हस्ताक्षर करने पड़ते हैं और वह उन्हें पुनर्विचार के लिए वापस नहीं भेज सकता है? तो कौन सा विधेयक है? तो इसका आंसर याद कर लीजिए, यह है धन विधेयक। और साथियों आप लोग कमेंट करके बताइए धन विधेयक के बारे में संविधान के किस आर्टिकल में बताया गया है। निम्नलिखित में से किस संस्था की अध्यक्षता एक ऐसा व्यक्ति करता है जो संसद का सदस्य नहीं होता है?
तो सिंपल सा क्वेश्चन है, यहाँ पर 45 के लिए आंसर हो जाएगा आपका राज्यसभा। याद रखिएगा क्या हो जाएगा? राज्यसभा। और राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? उपराष्ट्रपति, जो कि वर्तमान में श्री जगदीप धनखड़ है। एपिग्राफी क्या है? चलिए छियालीस के लिए आंसर कर दीजिए, एपिग्राफी क्या है? सही आंसर है शिलालेखों का अध्ययन एपिग्राफी कहलाता है। याद रखेंगे। किस ऋग्वेद संहिता या मंडल ने पहली बार शूद्र को परिचित कराया? सही जवाब है दसवीं मंडल। याद रखिएगा ऋग्वेद का दसवां मंडल, यहाँ पर सी ऑप्शन सही है। घटिका क्या थे? तो साथियों घटिका क्या थे? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा उच्च शिक्षा के ब्राह्मण संस्थान को घटिका कहा जाता था। यहाँ पर सी ऑप्शन सही है। भारत और पश्चिमी एशिया में मानसून मार्ग की खोज किसने किया था? सही जवाब है हिप्पालस ने। आखिरी क्वेश्चन है, सूर्य के संदर्भ में चंद्रमा की एक परिक्रमा में कितना समय लगता है? तो क्वेश्चन नंबर 50 के लिए आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन, एक संयुक्ति मास लगता है। तो साथियों आज के लिए इतना ही। और साथियों इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा बिल्कुल फ्री में। टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आंसर के साथ मिलेगा। देख सकते हैं आंसर यहाँ पर है, ये है आपका पीडीएफ। तो साथियों आज के लिए इतना ही। सेशन पसंद आया हो तो सेशन को लाइक और शेयर जरूर करें और कमेंट करके आप लोग बताइए आज के इस 50 में से आपने कितने क्वेश्चन सही किए।